नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं focus study with Abhi में। तो आप सभी को मेरा जय गुरु। तो Maths और रीजनिंग के लिए अपकमिंग 35 डेज में क्या आपकी एक स्ट्रेटजी होनी चाहिए, कौन-कौन से सब्जेक्ट में आपको फोकस करना चाहिए। यकीन मानिए अगर अभी आपसे केवल एक सवाल बन रहे हैं आउट ऑफ 20 या दो सवाल बन रहे हैं या तीन या चार, अगर आप इस रेंज में अगर आप स्टे कर रहे हैं तो आप आफ्टर 35 टू 40 डेज, देखिए अभी आपके पास 40 दिन का समय है, एग्जामिनेशन 21 या 23 अगस्त को होने वाला है, तो अभी भी आपके पास 40 दिन और आफ्टर 35 डेज मैं कर रहा हूँ कि जो चीज़ें मैं इस Video में बताऊंगा आपका 1 2 3 4 सवाल अगर सही है तो आप 8 से 10 सवाल एग्जामिनेशन में सही कर पाएंगे। लेकिन इसके लिए एक राइट स्ट्रेटजी और राइट प्रायोरिटी बेसिस पे कि कौन सा सब्जेक्ट का ज़्यादा इंपॉर्टेंस है अकॉर्डिंग टू JSSC. और अगर आपके अभी 13, 14 और 15 सवाल सही हो रहे हैं तो आप इस 17, 18, 19 सवाल तक आप पहुंच जाइएगा। लेकिन चीज़ों को समझ करके अच्छे से एक एक चीज़ को ध्यानपूर्वक समझिएगा जो मैं यहाँ पर बता रहा हूँ। और ऐसी कोई भी बातें नहीं है कि आपको यहाँ पर कोर्स में इनरोलमेंट ले लेनी है, आपने कहीं भी इनरोलमेंट लिया होगा वहाँ से भी चीज़ें कर सकते हैं, बट चीज़ों को सही तरीके से। अब आपका उधर टारगेट Video जो capsule series 2.0 में हम लोग आपको दे रहे हैं साइंस, कंप्यूटर और जीके में, तो यहाँ Maths और रीजनिंग का आपको टारगेट नहीं मिलेगा। Maths और रीजनिंग का मैं आज ही एक फाइनल आपको अपडेट दे रहा हूं कि कैसे आपको अपकमिंग 35 डेज में चीज़ों को तैयार करना है। पहली बात क्लियर। दूसरी बात, जो हार चुके हैं मन से तो उनके लिए कोई कुछ नहीं कर सकता, लेकिन हाँ अगर आपके अंदर है जिल उत्साह की 35-40 दिन में मुझे पूरा सिलेबस नहीं कंप्लीट करना है, लेकिन हाँ इतना कर लेना है कि अगर मेरा स्टैंड 1 2 3 4 में है तो मैं 8 से 10 सवाल तक पहुंच जाऊं। जहां आप 3 सवाल सही कर रहे हैं, अगर 7 सवाल आपके 4 अगर सवाल इंक्रीज हो गए एग्जामिनेशन में, मतलब एक एक मार्क्स से स्टूडेंट दस दस हजार रैंक नीचे आ जाते हैं। ये आपको मैं रियलिस्टिक रेलवे के रिजल्ट के अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूं, इसीलिए। दूसरी बात ये तो आप जो हमारे जो पीडीएफ से जो सारा कुछ आपको मिल रहा है, तो देखिए आज आपको मैं बता दूं कि नेटवर्किंग पूरा कंप्लीट हो जाएगा कंप्यूटर सेक्शन में, ठीक है। तो एक बहुत बड़ा पार्ट आपका कंप्लीट है, इसके बाद आपका सिक्योरिटी एक क्लास में कंप्लीट होगा। तो खैर ये हो गया आपका इधर साइड वाला जो हम लोग इधर कर रहे हैं। अब देखिए आपको हमने 10 घंटे का टाइम पीरियड दिया है, आप अपने स्ट्रेटजी में 2 घंटे उसमें क्या करना है आपको Maths का देना है। अभी रीजनिंग का हम लोग बात नहीं करेंगे इस Video में। तो Maths में आपको कितना समय देना है, 2 घंटे केवल। लेकिन अब यहां पर आपको सबसे पहले प्रायोरिटी फिक्स कर लेना है कि क्या-क्या चीजों को पहले आपको कंप्लीट कर लेना है। देखिए यहाँ पे दो तरह के मैं चीजों को बांट रहा हूं स्टूडेंट्स को।
एक तो जिनका Maths बहुत अच्छा होगा, ठीक है, Maths अच्छा होगा यानी कि इनका सारा कंसेप्ट क्लियर है। मैं यहाँ तीन भाग में बांट दे रहा हूँ कि Maths जिनका पूरा कंसेप्ट क्लियर है, तो आप अपने आप को देख लीजिए कि कहाँ पर अपने आप को स्टैंड करते हैं और उसके अकॉर्डिंग स्ट्रेटजी बना लीजिएगा। यहाँ पे तीनों के लिए मैं बता रहा हूँ। जिनका मैथ में पूरा कंसेप्ट क्लियर है, it means आपको केवल क्या करना है, प्रैक्टिस करना है, ठीक है। लेकिन प्रैक्टिस में भी कहाँ सबसे ज्यादा आपको फोकस करना है उस पर भी बात करेंगे। दूसरा, जिनका Maths में कंसेप्ट क्लियर है लेकिन पूरा सब्जेक्ट यानी कि सॉरी पूरा Topic क्लियर नहीं है, यानी कि कंसेप्ट पूरा क्लियर नहीं है, मतलब कि आधा अधूरा है। जैसे कि time and distance, time and work clear है तो उधर आपका बोट एंड स्ट्रीम क्लियर नहीं होगा या फिर एलसीएम एचसीएफ क्लियर नहीं होगा, मतलब कि 50-60% में है इनका तैयारी Maths में, ठीक है ना। कितना है, 50-60% में आपका तैयारी है, तो it means कि आप अभी कितने सवाल सही कर पा रहे होंगे, 8 से 10 सवाल सही कर पा रहे हो। तो अब आपको क्या करना चाहिए उनके लिए, और जिनका Maths पूरा ही गोल है भैया, Maths गोल कहने का मतलब क्या है, जीरो बट्टा सन्नाटा में, यानी आप 1 से 2 सवाल मतलब नॉर्मली वो कोई भी इंसान बैठेगा तो कर लेगा। तो आपके लिए क्या चीजें करनी चाहिए इस 40 दिन के समय में, ठीक है। चलिए, तो ये तीनों कैटेगरी में आप किसी भी एक कैटेगरी में तो स्टैंड करते ही होंगे, या यहाँ होंगे, चाहे यहाँ होंगे, चाहे यहाँ पे होंगे। सबसे पहले तो इनके लिए कि जिनका Maths में पूरा कंसेप्ट क्लियर है, अब केवल आपको प्रैक्टिस करना है। तो देखिए, आपको प्रैक्टिस करने के लिए कुछ नहीं, एक तो अभी आप, आपको मैं बताऊंगा कि कौन-कौन से प्रायोरिटी सबसे पहले कि मैथ में कौन-कौन सा Topic को आपको कंप्लीट करना है, तो उसके अकॉर्डिंग आप उस, उस चैप्टर का प्रैक्टिस कर लीजिएगा। या इससे बे-, बेस्ट मैं आपको बता रहा हूं 20 प्रैक्टिस सेट आपका, ठीक है ना, 20 प्रैक्टिस सेट आपको इसी यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पे करवाया जाएगा। और ये जो 20 प्रैक्टिस सेट होगा आपका, ऐसा नहीं कि हर सब्जेक्ट सॉरी हर चैप्टर से Maths का होगा, नहीं, जो JSSC के पॉइंट ऑफ व्यू से जो चैप्टर का ज्यादा वेटेज है अकॉर्डिंग टू प्रीवियस ईयर, यानी कि प्रीवियस ईयर बेस्ड, क्योंकि देखिए हो सकता है इस बार का पैटर्न चेंज हो जाए, नो वन नो, इसीलिए बोला जाता है कि पूरा पढ़ के जाइए। लेकिन अभी समय कम है, समय के अकॉर्डिंग हमें अधिक आउटपुट चाहिए, तो जो JSSC का जो पैटर्न है चैप्टर के अकॉर्डिंग, वो चैप्टर को प्रायोरिटी रख करके 20 प्रैक्टिस सेट 20 सवाल आपको कराया जाएगा। कितना सवाल? 20 सवाल, यानी 20 क्वेश्चन आपको Maths में आएंगे तो 20 सवाल का प्रैक्टिस चलेगा। जैसे कि अगर अलजेब्रा की बात कर ले 2 से 3 सवाल मिलेंगे, ज्योमेट्री से बात किया जाए तो एक सवाल या फिर एक भी सवाल नहीं मिलेगा। अल-, उसके बाद आपका अर्थमेटिक से हो सकता है 5 से 6 सवाल आपको मिलेंगे, जिसमें टाइम एंड वर्क के सवाल हो सकते हैं, एस आई सी आई के हो सकते हैं, प्रॉफिट लॉस के हो सकते हैं, परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट। समझ में आ गया ना? तो इस प्रकार से मिक्सचर होगा, लेकिन ये मिक्सचर किसके अकॉर्डिंग होगा? JSSC के अकॉर्डिंग क्या होगा, प्रीवियस ईयर में जो उन्होंने पूछा है और अभी जो लेटेस्ट एग्जामिनेशन हुआ है, सहायक आचार्य का हो गया, नगर पालिका का पेपर, पेपर हुआ, 28 जनवरी का, खैर पेपर तो बहुत ही लो ग्रेड का था, तो उसके अकॉर्डिंग ही ये 20 प्रैक्टिस सेट कराया जाएगा। आप केवल इनको ही कर लीजिएगा, आपका काम हो जाएगा। और बहुत अच्छा अगर आपका है, सच में आपका Maths बहुत अच्छा है, तो एक बार आप हमारे Maths प्रैक्टिस रीजनिंग बैच से जुड़ जाइएगा। आपको यहाँ पर बहुत ही शानदार वे में ये देख पा रहे होंगे, यहाँ पे ये जो दिख रहा है JSSC CGL math reasoning practice based 140 video अभी है पीडीएफ के साथ। तो सारा Topic wise Topic, जैसे कि अलजेब्रा का कम से कम यहाँ पे 70 से 80 क्वेश्चन प्रैक्टिस कराया गया, ट्रिग्नोमेट्री का 80 से 90 क्वेश्चन कराया गया, इस प्रकार से। तो देखिए ये जरूरी नहीं है आपके लिए, अगर आपको लगता है तो ये हो गया पहले जो स्टूडेंट्स है जो यहाँ पर स्टैंड करते हैं, लेकिन अभी आपको रुकना है, आपको ये पता करना है कि कौन कौन सा मेन चैप्टर प्रायोरिटी बेसिस पे है JSSC के अकॉर्डिंग। अब आइए जिनका कंसेप्ट बहुत अधिक नहीं है पूरा, यानी कि 50-60% में जो लाइक कर रहे हैं, यानी अभी 8-10 सवाल में आप खड़े हैं। और यकीन मानिए पहले जो स्टूडेंट्स है यानी यहाँ पर जो लाइक कर रहे हैं ना, आफ्टर 35 और 40 डेज, ये 20 प्रैक्टिस सेट के बाद ही आप कम से कम 1 से 2 सवाल इंक्रीज कर लीजिएगा। अब ये जो 8 से 10 सवाल है भैया, आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले जो अभी मैं आपको चैप्टर बताऊंगा, ठीक है ना, जो प्रायोरिटी मैं बताऊंगा कि कौन कौन चैप्टर काफी इंपॉर्टेंट है JSSC के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो पहले आपको देखना है कि वो चैप्टर पे आपका कमांड है या नहीं है। तो देखिए अभी 40 दिन में सबसे पहले वो चैप्टर पे आपको कमांड करना है, आपको प्रैक्टिस नहीं करनी है। पहली बात तो क्लियर रखिए, प्रैक्टिस नहीं करनी है। क्यों नहीं करनी है? क्योंकि वो जब मैं आपको Video बोलूंगा तो सर ने उसमें बेसिक कंसेप्ट के साथ उसमें सर ने प्रैक्टिस करा दिया इतना कि आप JSSC में अगर वहां से पूछेगा तो वो आराम से आप बना पाइएगा। क्लियर हो गया? अब आइए, अब जो यहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं तीसरे नंबर में, यानी जीरो बट्टा सन्नाटा, यानी 2 से 3 सवाल जिनका सही हो रहा, आपको क्या करना है, आपको भी कुछ नहीं, यही फंडा आपको फॉलो करना है। सबसे पहले प्रैक्टिस का जो, सॉरी, जो प्रायोरिटी में जो अभी मैं आपको चैप्टर का नाम बताऊंगा वो आपको कंप्लीट कर लेनी है। कोई प्रैक्टिस नहीं करना है, कुछ भी चीजें आपको नहीं देखनी है, बस जितना सर करवाए हैं, क्योंकि इतना सर ने करवा दिया है कि उससे बाहर JSSC पूछेगा नहीं। और ये विथ प्रूफ सर ने दिखाया सहायक आचार्य में एज it is data तक, ऑप्शन तक चेंज नहीं हुआ, तो कहां से कॉपी पेस्ट किया जाता है JSSC में, वो भी चीजें आपको समझ में आ जाएगी। अब आइए, सबसे पहले JSSC का अगर आप ट्रेंड देखे होंगे तो सबसे ज्यादा क्वेश्चन आपको कहां कहां से मिलेगा तो देखते चलिएगा। सबसे पहले देखिए, ये सर ने सारा कुछ लिख करके बनाया भाई, इसके लिए कम से कम पूरा रात सर ने दिया है तब जाकर के ये चीज बाहर आया। और इतने दिन से वो Maths और रीजनिंग का क्लास ले रहे हैं और यहाँ सब कुछ उन्होंने लिखा है कि जैसे अगर झारखंड दरोगा की बात की जाए तो आप देखिए यहाँ सिर्फ दरोगा में ही सवाल यहाँ से पूछा गया, तो आप इसको क्या कर सकते हैं, नेग्लेक्ट कर सकते हैं। तो खैर अभी आप सीजीएल के पॉइंट ऑफ व्यू से चीजों को समझिएगा। सबसे पहले प्रायोरिटी देखिए फर्स्ट नंबर में रखा गया है ट्रिग्नोमेट्री को, यानी कि ट्रिग्नोमेट्री आपको करना है, 5 वीडियोस है। अब देखिए ऐसा नहीं है 5 Video देखकर डर जाना, पहले यहां पर आप आइए, Video को आप चीजों को समझिए। देखिए यहाँ आप जब आएंगे तो Video को देखिए, ये आपको Video का लेंथ है 13 मिनट, 15 मिनट, 19 मिनट। हाँ कुछ Video होगा 40-50 मिनट का भी तो, लेकिन वो कुछ में होंगे। अभी देखिए इतना Video में आपको कहाँ मिल रहा है 16, 15, ये केवल एक Video है छठा नंबर जो 51 मिनट की Video है।
तो देखिए 21 मिनट 28 मिनट, तो ऐसा नहीं है ये आपको, मैंने क्या बोला कि आपको Maths पूरा नहीं पढ़ना है, जो अभी बोल रहा हूं बस उतना ही करना है। तो 40 दिन में बस उतना करके जाइए। देखिए क्या होगा नहीं होगा मुझे नहीं पता, लेकिन जो ट्रेंड है, जो पूछा जा सकता है अकॉर्डिंग टू, देखिए जो हिस्ट्री में जो हुआ है उससे ही हमें अतीत से ही सीख करके उसे इंप्रूव करना पड़ता है, तो बस वही चीज मैं आपके साथ कर रहा हूँ। तो ट्रिग्नोमेट्री में 5 वीडियोज है आपको। पार्ट 1 में आपको बेसिक कंसेप्ट दिया गया, तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपको ये वाली Video आपको कंप्लीट कर लेनी है। देखिए अब ये जरूरी नहीं है, थोपा नहीं जा रहा है कि आप आकर के हमारे बैच से इनरोल हो लीजिए focus study with Abhi, या इस Maths बैच में इनरोलमेंट ले लीजिए और यहाँ से कम काम करिए, ठीक है ना, या हमारे सुपर 50 को ज्वाइन कर लीजिए, ये सारी चीजें नहीं है भाई। आप कहीं से भी पढ़े होंगे ट्रिग्नोमेट्री, नो वन, आप आराम से वहां से चीजों को उठाइए और सबसे पहले कंसेप्ट को क्लियर करिए। हाँ, आप हमारे साथ लेट जुड़े हैं ये बिल्कुल सही बात है, लेकिन जुड़ना चाहिए था आपको बहुत पहले। और अभी भी चीजों को जैसे करवाया जा रहा है टारगेट Video में या यहाँ, यहाँ पे अभी आपको मैं बता रहा हूँ, उसको फॉलो करें। तो यहाँ पे देखिए पार्ट 2 से 5 जो है आपका क्वेश्चन सीरीज है। तो अब देखिए ऐसा है कि आप जब पार्ट 1 कंप्लीट कर लिए तो आपका क्या हो गया, कंसेप्ट पूरा क्लियर हो गया, ठीक है ना, आपका क्या हो गया, कंसेप्ट क्लियर हो गया। अब कंसेप्ट क्लियर हो गया, it means कि आपका जरूरी नहीं कि ये पूरा का पूरा यहाँ पे 2 से 5 यानी कि जो 3 Video है या 4 Video है इसको पूरा ही देख लेना। अगर एक Video भी आप देख लिए काम हो जाएगा, लेकिन इसका जो स्पीड होना चाहिए 1.5 की स्पीड से होना चाहिए। क्लियर कट है। अच्छा अब आइए सबसे पहले कैसे मिलेगा। देखिए यहाँ पे जब आएंगे, जो मेरे स्टूडेंट्स पेड है उनके लिए भी भाई इंपॉर्टेंट है ये Video. ओपन करेंगे इसको आप, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा इस प्रकार से। देखिए एक तो ये आपको मिलेगा मैथ का, ये पूरा बैच ये आपको है Maths में। इसमें आपको देखिए सबसे पहले एडवांस मिलेगा और अर्थमेटिक का इधर मिलेगा, इक-, 81 Video एडवांस में मिलेगा और अर्थमेटिक में 200 Video है। बाकी ये टेस्ट सीरीज वगैरह बहुत है, मतलब टेस्ट का सॉल्यूशन भी सर बना कर रखे हो, इतने शानदार है। जो अगर कम से कम 60 दिन अच्छे से पढ़े हैं उनका मैथ बहुत अच्छा हुआ है। खैर आप अच्छा कर भी पा रहे हैं अभी। और उसी प्रकार रीजनिंग का, तो रीजनिंग का हम कल कर लेंगे आराम से। रीजनिंग का शानदार वे में आप एकदम 18-19 करके आइएगा। लेकिन अभी इस पे बात करेंगे, आप जैसे इस फोल्डर को ओपन करेंगे और ये तो आपका पूरा प्रैक्टिस कराया गया Topic वाइज, तो ये भी इसमें अवेलेबल है। तो ये आपका एक नंबर वाले जो स्टूडेंट है उनके लिए ये लाई करेगा। खैर अभी आइए प्रायोरिटी में आपका पहला क्या हो गया, ट्रिग्नोमेट्री। आपने देख लिया किस प्रकार से फोल्डर वगैरह सब कुछ बना हुआ सिस्टमेटिक वे में। तो सबसे पहले हर Topic का, जैसे कि अगर मैं आपको ट्रिग्नोमेट्री बोला तो उसका पार्ट 1 आपको कंप्लीट कर लेना, बेसिक कंसेप्ट, इससे ही आपका JSSC में काम हो जाएगा ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट। अगर उसका सेकंड पार्ट आप देख लिए प्रैक्टिस वाला, मतलब कि कम से कम 10-12 क्वेश्चन भी कर लिए, तो वहां से वो चैप्टर के बाद आपको वो पूरा आपको Video अब आपको नहीं देखना ट्रिग्नोमेट्री का, यानी कि 5 Video देखने की जरूरत नहीं है, ठीक है, ये क्लियर है। लेकिन अगर देखिए, अगर आप चाहते हैं कि नहीं मेरा अभी स्टैंड एक सवाल में है या मान के चलते 3 सवाल में है, तो आपको अभी जो प्रायोरिटी में बोल रहे हैं ना, सारा Video पूरा देख लीजिए, आप आराम से 7 से 10 सवाल के बीच में पहुंच जाइएगा, ठीक है ना। तो चीजों को पूरा खत्म करने से अच्छा है अच्छे से खत्म करिए, और ये अभी किया जा सकता है बस कि 1.5 की स्पीड से देखना है। सर वैसे भी थोड़ा स्लो स्लो बोलते हैं तो आराम से 1.5 स्पीड में आप चीजों को कर सकते हैं।
अब सेकंड प्रायोरिटी में देखिए कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, ये सर ने यूट्यूब पर पूरा करवा भी रखा। अगर जो नहीं है, अगर भाई फाइनेंशियल इशू है जिनके साथ, तो आप यहाँ कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के साथ भी चीजों को कंप्लीट कर सकते हैं यूट्यूब पे ही। पांच वीडियो है, पांच वीडियो आपको दिखेगा, लेकिन ये है केवल दो वीडियो ही, मतलब कि इसको पार्ट वाइज पार्ट में बांट दिया गया केवल। तो बेसिक कंसेप्ट पहला क्लास में है और दूसरे क्लास में पूरा प्रैक्टिस हो जाएगा, ठीक है। तो ये दो वीडियो है, आपका दो घंटे का ये लेक्चर है, तो इसको आराम से आप कंप्लीट कर सकते हैं एक दिन में ही, क्योंकि मैथ में आपको दो घंटे का समय देना ही है। तो ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से सवाल पूछा गया। अच्छा, अगर लेकिन एक बात ये भी है कि जैसे कि जो सुपर फिफ्टी के स्टूडेंट्स हैं तो आपको ये सब कुछ मिल चुका है, math, reasoning, GK, science, computer और टारगेट Video भी आपको मिल रहा। और कैप्सूल सीरीज वाले भाई केवल आपको साइंस, मैथ, साइंस, जीके और कंप्यूटर और टारगेट Video मिल रहा। सुपर फिफ्टी में जो है आपको सब कुछ मिल रहा है। तो जो लगता है जिनको करना है वो हमारे साथ जुड़ भी सकते हैं, या आप कहीं से भी कर रहे हैं वहां से भी करिए। अब तीसरे नंबर प्रायोरिटी पे बात करते हैं जो आपका है अलजेब्रा। देखिए यहाँ लिखा गया JSSC 28 जनवरी के पेपर में एक सवाल यहाँ से आया था, यानी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से एक सवाल आया था, ठीक है। ये 28 जनवरी का लेटेस्ट क्वेश्चन पूछा गया, इसीलिए अब देखिए अलजेब्रा में आपको 19 Video है, तो 19 Video आपको नहीं देखना है, लेकिन देखिए जब आप लेंथ देखेंगे तो आपने यहाँ देखा 12 मिनट 13 मिनट है, और इसको स्टूडेंट अभी रिसेंटली खत्म किए हैं। कई ऐसे गर्ल्स स्टूडेंट जो ज्वाइन किए उन्होंने बोला कि सर हमने तीन दिन में अलजेब्रा खत्म कर लिया, 19 Video. तो ये किया जा सकता है जो इच्छुक है करने के लिए। तो पहला तो क्लास आपको बेसिक कंसेप्ट कंप्लीट कर लेना, उसके बाद आप इसके बाद जितना Video देख सकते हैं उसको देख के खत्म करिए। Then तीसरे नंबर के बाद जो प्रायोरिटी आपका, देखिए फर्स्ट नंबर में प्रायोरिटी मैंने रखा ट्रिग्नोमेट्री, तो सेम प्रायोरिटी आपका फर्स्ट नंबर में आपका अलजेब्रा भी स्टैंड करता है। अब इसका मतलब क्या हुआ आपको समझ में नहीं आया। देखिए कहने का मतलब इंपॉर्टेंट इतना है एरिया का जितना कि ट्रिग्नोमेट्री का, ठीक है, समझ जाइए बस सिंपल सी भाषा, मतलब कि आपके लिए भाई जितने इंपॉर्टेंट है उतने ही इंपॉर्टेंट आपकी बहन है। उसी प्रकार से ट्रिग्नोमेट्री फर्स्ट प्रायोरिटी में रखा गया तो एरिया भी फर्स्ट प्रायोरिटी में, और एरिया में ग्यारह Video है, इसको आप आराम से चार घंटे में खत्म कर सकते हैं, यानी दो दिन में आपका ये खत्म हो जाएगा। इसमें आपको कुछ भी स्किप नहीं करना। देखिए जो जीरो बट्टा सन्नाटा में है इसको ये पूरा आपको करके जाना ही जाना है, ठीक है, और आराम से आप दो दिन में खत्म कर लेंगे। और इसके अलावा कुछ नहीं करना है, क्योंकि देखिए यहां से JSSC CGL में तीन से चार सवाल आपके आए हुए हैं, ठीक है ना, तीन से चार सवाल आए हुए हैं, और यहां देखिए चार सवाल 28 जनवरी में ट्रिग्नोमेट्री से पूछा गया, इसीलिए एक नंबर प्रायोरिटी में इसको रखा गया। देखिए इतना खास इस तरह से एनालिसिस करके आपको चीजें यहां दी जा रही है। अब यहां से अगर कुछ भी चीजें अगर अदला बदली होती है एग्जामिनेशन में तो कोई दिक्कत नहीं, अगर आपने हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ मेहनत किया है, इसीलिए। इसके बाद देखिए अट्ठाईस जनवरी को तीन से चार सवाल आपका अलजेब्रा से भी मिला, यानी कि समझिए ट्रिग्नोमेट्री से ही तीन से चार सवाल 28 जनवरी को, अलजेब्रा से तीन से चार सवाल आपका अलजेब्रा से हो गया, यहाँ पे तीन से चार सवाल आपका एरिया से, यानी कि तीन तीन छह तीन नौ सवाल तो मिनिमम आपके केवल ये तीन चैप्टर से ही हो गए हैं। क्लियर हो गया। अब यहाँ पे आपको ज्योमेट्री स्किप कर देना है और हाइट एंड डिस्टेंस स्किप कर देना है, यहाँ से अभी सवाल नहीं पूछा, लेकिन ये आपको ध्यान रखना है कि आप झारखंड एसआई की आप बात करेंगे तो यहाँ से सवाल पूछा गया, ठीक है, काफी आसान सवाल आए थे हाइट एंड डिस्टेंस से।
अब आइए नेक्स्ट जो प्रायोरिटी देखिए फोर्थ नंबर में जो है, यहाँ आपको मैंने बताया था फर्स्ट फर्स्ट हो गया, सेकंड सेकंड और थर्ड हो गया आपका। चौथे नंबर में प्रायोरिटी वॉल्यूम, क्योंकि यहाँ पे देखिए JSSC CGL में 2016 में, अब देखिए प्रीवियस ईयर का जो ट्रेंड आप देखेंगे, प्रीवियस ईयर में जो 2016 में JSSC का जो पेपर हुआ था, यहाँ पे चार सवाल पूछा गया। अब इसीलिए आपको वॉल्यूम कंप्लीट करना, कम से कम पार्ट वन तो अच्छे से बेसिक कंसेप्ट और फॉर्मूला देख लेना है, और इसमें कम से कम दो से तीन Video आप देख लीजिएगा। देखिए ये ज्यादा नहीं है, आपको पंद्रह Video दिख रहे हैं, लेकिन क्या किया गया ना, जैसे कि एक घंटे का क्लास को चार भाग में बांट दिए सर, ताकि बीस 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 मिनट करके, इसलिए ये बन गया आपका पंद्रह Video. समझ में आया अब आपको? चलिए ये पार्ट हो गया आपका। तो ये भी आपको पूरा फुल प्रायोरिटी के साथ वॉल्यूम खत्म करना है। इसके बाद आपका नंबर सिस्टम आता है। नंबर सिस्टम में देखिए आपका पचपन Video है, तो ये पॉसिबल नहीं है आप पचपन Video खत्म करेगा। आप ध्यान से समझिए इसको कैसे खत्म करेंगे। सबसे पहले देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया, शॉर्ट ड्यूरेशन के वीडियोस हैं। पहले तो ये भी याद रखना कि इसमें पचपन वीडियोस देख के डरना नहीं कि ये काफी छोटे छोटे Video है। JSSC CGL और झारखंड एसआई में काफी सवाल पूछा जाता है, तो इसको आप छोड़ भी नहीं सकते। तो देखिए यूनिट डिजिट का Video देख लीजिएगा, ठीक है, रिमाइंडर थ्योरम का Video देख लीजिएगा, दो Video इसका केवल आप देख लीजिएगा, नंबर सिस्टम से आपका काम हो जाएगा। अब यहीं से सवाल आपका बना हुआ जो यहाँ पर लिखा गया, ठीक है, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात। दूसरा, ये काफी इंपॉर्टेंट सर्च सर्ट्स एंड इंडिसेस, चौदह Video आपको नहीं देखना है, ये भी काफी छोटा छोटा इसमें Video बेसिक कंसेप्ट से ही आपका सवाल बन जाएगा और पूछा भी गया। देखिए कई झारखंड के एग्जाम में आसान सवाल पूछे गए, इसलिए सर्ट्स एंड इंडिसेस को आप स्किप नहीं कर सकते हैं। और अंतिम जो प्रायोरिटी है एलसीएम एचसीएफ में बारह Video है, जो आपको इसका बेसिक Video देख लेना है, और यहाँ भी झारखंड में सवाल पूछा गया इससे भी, ठीक है। अब ये हो गया आपका एडवांस सेक्शन और नंबर सिस्टम आप एडवांस भी बोल सकते हैं, अर्थमेटिक। अब अर्थमेटिक में देखिए सबसे इंपॉर्टेंट आपको परसेंटेज कंप्लीट करना है, रेशियो एंड प्रोपोर्शन अच्छे से कंप्लीट कर लेना है, क्लियर हो गया। और देखिए एज से देखिए क्या हुआ है कि JSSC CGL और झारखंड एसआई में सवाल पूछे गए, तो एज वाला भी Video आपको कंप्लीट कर लेना। तो अर्थमेटिक में दो चैप्टर इधर और एक आप ये वाला प्रॉफिट एंड लॉस, ठीक है ना, ये जरूर करके जाइएगा। JSSC द्वारा झारखंड एसआई में यहां से सवाल पूछा गया, तो JSSC में भी चांसेस है। और then simple and compound interest, बस इतना ही आपको Maths में करना है। अब देखिए क्या क्या हो गया, एक आपका सबसे पहले क्या हो गया, ट्रिग्नोमेट्री हो गया, उसके बाद इधर अलजेब्रा हो गया, उसके बाद आपका एरिया हो गया और उसके बाद वॉल्यूम हो गया। ये सबसे मेन प्रायोरिटी में हो गया आपका, इधर क्लियर हो गया। यहीं से आपके आठ से नौ सवाल बनेंगे, ठीक है ना। तो ये आपको सबसे पहले अच्छे से कंप्लीट कर लेना है, ये मैंने सोर्स सारा बता दिया। अब इसके बाद आपको मैंने बताया है कि इससे बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट आपको सर्ट्स इंडिसेस यानी ये वाला पार्ट और एलसीएम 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 और एचसीएफ आपको कर लेना है। यहां से कम से कम मिनिमम दो सवाल बनेंगे, क्लियर हो गया। इसके बाद आइए परसेंटेज एज प्रॉफिट लॉस, और इसको अगर कर लेते हैं यानी क्या हो गया परसेंटेज प्रॉफिट एंड लॉस, उसके बाद आपका हो गया रेशियो और उसके बाद हो गया आपका सीआई और एसआई। यहां से आपका तीन से चार सवाल।
यानी कितना हो गया इधर, इधर नौ सवाल और इधर दो और इधर चार, नौ चार तेरह दो पंद्रह, यानी कि आप जो तीन सवाल सही कर पा रहे थे अब आप पंद्रह कर पाएंगे। और ऐसा नहीं कि इसको नहीं कर सकते, देखिए ये चार को देखने में आपको minimum maximum to maximum ten days से लेकर के पंद्रह दिन का समय आपको देना है, ठीक है ना। दस से पंद्रह दिन का आपको समय देना है और ये आपका ट्रिग्नोमेट्री, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, अलजेब्रा और ये एरिया खत्म हो जाना चाहिए और ये वॉल्यूम। पंद्रह दिन नहीं तो कम से कम चलिए कम से कम अट्ठारह दिन का मैं आपको समय देता हूं, इसको खत्म करना है आपको, ठीक है ना। सबसे पहले इसी को खत्म करना है। Then इसके बाद आपको परसेंटेज और इसके बाद आपको रेशियो वाला चैप्टर कम से कम तीन दिन में, आराम से तीन दिन में ये खत्म किया जा सकता है, छह घंटे एनफ है। तो कितना हो गया, अट्ठारह चार बाईस दिन खत्म। अब इसके बाद आपको एज खत्म करना है दो दिन में, तो बीस दिन हो गया, ए, कितना हो गया बाईस दो चौबीस दिन हो गया इधर, और इधर आपको दो दिन छब्बीस, और इधर हो गया आपके दो दिन अट्ठाईस, सर्ट्स इंडिसेस आपको दो दिन तीस दिन इधर, और नंबर सिस्टम में पाँच दिन भी देते हैं तो पैंतीस दिन इधर हो गया। और फिर अभी भी आपके पास चार पाँच दिन बच रहा तो सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट देख सकते हैं। बाकी ये सब चीज़ें आपको देखिए एडवांस में पांच चैप्टर मैंने बता दिया, ये तो सारी चीज़ें। बाकी सुपर फिफ्टी आप इंक्लूड होना चाहते हैं तो आप जुड़ सकते हैं, जिसमें सब कुछ है। इसमें आपका वो कैप्सूल सीरीज भी है, टारगेटेड Video भी है, GK computer science math reasoning सब कुछ है विथ फुल लेंथ। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको पंद्रह फुल लेंथ टेस्ट सीरीज भी दिया गया। तो ये आपका Maths का भाई पूरा का पूरा चीज़ है। बाकी ये तो हमारा कंप्यूटर वाला सेक्शन था कि कंप्यूटर में ये सब करके जाइएगा, जो है प्राइवेट लैन क्या होता है, local area network, public local area network वगैरह, ये सभी सभी चीज़ें, ठीक है। तो होप सो आप समझ गए होंगे। देखिए यहाँ भी लिखा गया गुड स्टूडेंट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट Video होगा, फुल प्रैक्टिस, इससे अच्छा प्लेटफॉर्म आपको नहीं मिलेगा, नो नो डाउट इसमें भाई कि इससे अच्छा नहीं मिलेगा। तो ये हो गया Maths का पूरा का पूरा एक राइट वे में आपको क्या स्ट्रेटजी फॉलो करनी चाहिए। तो देखिए ध्यान से समझ लीजिए क्या करना है आपको। अब अभी से लेकर के कम से कम आज जैसे बारह तारीख है, बारह जुलाई से लेकर के आपको यहाँ पे आपको अट्ठारह दिन जोड़ लेना है, माना है कि इस महीने बारह अट्ठारह कितना हो गया तीस, ठीक है ना, यानी उनतीस जुलाई तक आपको चार चैप्टर खत्म कर लेना है, पांच चैप्टर, ठीक है। एक हो गया आपका अलजेब्रा, दूसरा हो गया आपका एरिया, तीसरा हो गया आपका वॉल्यूम, उसके बाद हो गया ट्रिग्नोमेट्री और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। ये आपको सबसे इंपॉर्टेंट खत्म कर लेना है। और उसके बाद उधर आपको बीस दिन बचेगा अगस्त में, तो बीस दिन में इधर आपको क्या खत्म करना है, तो percentage, ratio, simple interest, compound interest and then आपका प्रॉफिट एंड लॉस और एलसीएम, एचसीएफ और सर्ट्स एंड इंडिसेस। ये हो गया आपका पार्ट। क्लियर है भाई? चलिए इस Video को यहाँ पे एंड करते हैं। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा कि यहाँ पे आप कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री वाला जो Video है वो मिल जाएगा आपको, और जो ये आपका प्रैक्टिस सेट चलेगा, ठीक है ना, ये प्रैक्टिस सेट जो बीस चलेगा उसका भी आपको लिंक सारा कुछ मिलते जाएगा, यूट्यूब में ही चलेगा ये। क्लियर है भाई? मिलता है अगले Video में, तब तक।